हाई दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे डी शर्फ स्केल का उबर मतलब हम लोग सीखा है जैसे की सी में सी में देखा है सारे का मा पाधानी सानी धापा मागारे सा ऐसे टेकर सी कहा है उसके बाद सी शर्फ देखा है उसके बाद डी देखा है तो आज देखेंगे डी शर्फ और ई तो डी शर्फ में क्या है डी शर्फ का सारगाम हम बजा रहा है सारे गामा पाधा नीसा, साने धबा माधा रेसा तो इसका साथ साथ लेफ ठंड जो जाएगा मनलब डी शार, बी फ्लैट, डी शार, जी शार, जी शार, जी शार, बी फ्लैट, डी शार तो इसको थोड़ा हम लोग जल्दी जल्दी बाजने का कोशिश करेंगे तो यह हो गिया, बी शर्टों का सरगाम, उसके बाग हम लोग E करेंगे E में सरगाम क्या है, सारे का मापादा नी सुन, सानी दापा मागारे सा, ऐसा करके तो इसमें क्या है, E, B, E, A, E, A, B, E, E, B, A, E, A, E, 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 B, E तो ऐसा करके हम लोगों को स्पीड में थोड़ा बजाना होगा तो इसके पाद हम लोगों को दोनों स्केल एक साथ देखना पड़े जाए पहले डिसप करेंगे, उसके पाद E करेंगे तो देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो ये थोड़ा छोटा-छोटा करके आप लोगों करना है इतना स्पीड में जो लोग पहले बार देख रहा है, तो इतना स्पीड में आएगा नहीं तो थोड़ा-थोड़ा करके करिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8 फिर से एक बार बज़ा रहा है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यह हो गया E और हम लोग देखा है टोटल पार्थ स्केल, 1, 2, 3, 4, 5, मतलब C हो गिया, C शर्फ हो गिया, D हो गिया, D शर्फ हो गिया, D शर्फ हो गिया, D शर्फ और E आज हो गिया है नेक्स दिन हम लोग देखेंगे एक साथ तीनो स्केल, F देखेंगे, F साथ देखेंगे, G देखेंगे यह प्रैक्टिस आगा करेंगे तो इसमें सिंक्रोनाइशन पहुँच अच्छा होगा, तो देखेंगे, क्या हो रहा है उसके बाद हम लोग तीनो तीनो करके काम करेंगे, मतलब अब ही एक एक करके कर रहा है, फिर उसके बाद तीनो करके, अग्णक करके मतलब लेप हाद मनतीन और राइख हैंट मलतीन, एक साथ जयएका सान्य कामा पादा निसस, सनी थाफ दां पांधा रेसा उसके बाद जुसके लाज हम लोग की ए है जीशा ऐसे ऐस हम लोग देखेंगे तो जाता जात एक गाना हम बजा दे रहा है छोड़ा सा हिंडी गाना है थोड़ा सुनिया कैसे लग रहा है हमको वो ये कॉमेंट में कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कैंद।